Hello, my name is Shitiz Srivastava and this is my video vlog. Today I want to talk about uh, 2024 elections which are uh, next year basically, and I want to talk about them because जिस कंपनी में मैं अभी काम कर रहा हूँ वहाँ पे काफ़ी पॉलिटिकल videos बनाने पड़ते हैं, हम लोग बनाते हैं और मैं थोड़ा सा पॉलिटिकल हूँ भी, पर मैं उस बारे में बात नहीं करता हूँ क्योंकि वो थोड़ा कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक हो जाता है। पर मैं बता चुका हूँ आपको कि मैं आ, modi फॉलोअर हूँ, मतलब मैं modi जी को फॉलो करता हूँ। अच्छा, इसमें कुछ बायस नहीं है। बहुत सारे लोग मुझे बोलेंगे कि आप आ, उनको क्यों फॉलो करते हैं या किस वजह से, सबके अपने अपने रीजंस होते हैं। मैंने उनके अंदर कुछ अच्छी चीज़ें देखी हैं जिसको मैं कल इनकलकेट करना चाहता हूँ, जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आ, आप कितनी देर तक काम कर सकते हो। आप जैसे वो नासा वाला, नासा से बोल रहा हूँ, मार्स वाला जो है, आ, पूरा एपिसोड हुआ था जिसमें modi जी रात में काम करते हैं, सुबह सबसे मिलते हैं, उसके बाद वो फिर मुंबई पहुंचते हैं, वहाँ भी काम करते हैं। उनकी आंखों में कभी वो दिखता नहीं है, थकान नहीं दिखती है, तो वो चीज़ मुझे बड़ी इंस्पायर करती है। वो नौ दिन का व्रत रखते हैं, वो चीज़ मुझे इंस्पायर करती है। जिस लेवल पे उन्होंने काम किया पिछले नौ साल में चेंजेस मैंने देखे हैं, उसलिए मुझे modi जी पे बहुत भरोसा होता है। तो अभी जो तीन कंटेंडर हैं वो modi जी, Rahul Gandhi और Kejriwal ही हैं, और उनका भी वो भी india वाला चीज़ चल रहा है। हालांकि मैंने अभी शुरुआत में आपको अपना इंक्लिनेशन बता दिया modi जी का, तो आप अब इसमें कुछ सरप्राइज़ नहीं रहा कि मैं किसको चाहता हूँ कि 2024 के इलेक्शन जीते। और एक्चुअली हमें पता है कि कौन 2024 के इलेक्शन जीतने वाला है और उसके पीछे कारण भी क्या-क्या हैं। तो मेरे को जो लगता है कि जो गलतियाँ ऑपोजिशन कर रहा है इस वक्त, मुझे आ, लगता है कि इतनी अपरेंट गलतियाँ कैसे कर सकता है। मतलब Kejriwal को एक टाइम में कितने लोग फॉलो करते थे, मेरे खुद मेरे कुछ फ्रेंड से इसलिए झगड़ा हो गया क्योंकि आ, मैं उस टाइम पे Kejriwal को फॉलो करता था, फिर मैंने modi जी को फॉलो करना शुरू किया। और Kejriwal ने इतने मेजर ब्लंडर्स किए हैं, इतने मेजर इश्यूज क्रिएट किए हैं, इतने अपने बातों पे यू टर्न मारा है कि अब उस पर तो भरोसा करना बड़ा ही मुश्किल हो गया है। हालांकि 2024 के इलेक्शन में उसका कहीं नाम और निशान है नहीं, वो छोटा मोटा पॉलिटिशियन ही मैं उसको मानता हूँ। तो जो मेन कंटेंडर है वो Rahul Gandhi है। अगेन Rahul Gandhi का भी सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि he is not qualified and he is not experienced enough to become the prime minister of a country because he has never taken a position of power ever in his life, which is very uh, which is which as a citizen of a country is very doubtful for me कि मैं उनको कभी वोट करूंगा इस चीज़ के लिए। अगर कांग्रेस में कोई एक अच्छा नेता होता जिसको एक्सपीरियंस होता पावर ऑफ पोजीशन का, जिसको समझ में आता है कि किसी मिनिस्टर के ऑफिस में चीज़ें कैसे वर्क करती हैं, तो शायद मैं एक बार को सोचता उनको वोट करने के लिए। पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम कांग्रेस की यही है कि वो नहीं समझ पा रहे हैं कि बीजेपी को टैकल कैसे करना, और बीजेपी के खिलाफ उनके पास बेसिकली कभी भी कुछ नहीं होता है, क्योंकि बीजेपी के टाइम में ना राइट्स हुए ना स्कैम्स हुए, कोई ऐसी मेजर चीज़ नहीं हुई जिसकी वजह से उनके ऊपर कोई लांछन लाया जा सके। इवन मणिपुर का जो भी जो इशू हो रहा है उसके बारे में लोगों को पता नहीं है, उन वो लगातार इशू उठाते रहते हैं कि वहाँ पर आग जल रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। बट एक्चुअली वो जो एरिया है वो ऑलरेडी वेरी सेंसिटिव था और वहाँ पे ये सारी चीज़ें बहुत टाइम से पनप रही थी। वहाँ पे ड्रग का बहुत कार्टेल्स चलते थे, वहाँ पे गन्स के बहुत कार्टेल्स चलते थे। और अगर आप किसी जर्नलिस्ट से बात करोगे, अभी रिसेंटली मेरी किसी जर्नलिस्ट से बात कर हो रही थी तो उनके बात करते टाइम मुझे ये पता चला कि कितनी जगह थी india में जहाँ पे एक्चुअली इस तरीके की गन्स बन रही थी जो एकदम हाई क्वालिटी गन्स थी, मतलब वो बाहर से निर्यात नहीं होती थी, india में ही बनती थी। तो उन्होंने एक कहानी सुनाई, I don't know कितनी सही है कितनी गलत है। उन्होंने मुझे बताया कि गुलशन कुमार की जब डेथ हुई थी तो अकबरपुर नाम का एक शहर था यूपी में, वहाँ से लोगों को उठाया गया था और वहाँ पे गोली चलाई गई थी। उनमें से एक बंदे की एक पिस्टल ज़मीन पे छूट गई थी जो मुंबई पुलिस के हाथ में लग गई थी। तो कई साल लगे मुंबई पुलिस को ये समझने में कि वो पिस्टल है कहाँ से, क्योंकि उस पर कुछ मेड इन और किसी गांव का नाम लिखा था, कुछ बम्बरी करके कोई गांव था, मुझे एग्जैक्ट गांव का नाम याद नहीं है, आ, तो ऐसा कुछ लिखा हुआ था। और वो ढूंढते रहे कि वो दुनिया में कहाँ पे है, क्योंकि वो गन की फिनिशिंग बहुत अच्छी थी, बहुत आ, मतलब एकदम इम्पोर्टेड गन टाइप की लग रही थी। तो उसके बाद वो केस सीबीआई के पास गया, सीबीआई ने भी बहुत रिसर्च करने की कोशिश करी कि वो गन कहाँ से आई है। बाद में पता चला कि यूपी के एक छोटे से गांव में, छोटे से शहर के तीस किलोमीटर दूर एक गांव है जहाँ पे चीज़ बनती है। वैसे ही सिमिलर मध्य प्रदेश में एक गांव है जहाँ पे कुछ लोगों ने जंगल के बीचों बीच गन की फैक्ट्री लगाई हुई है। और इस तरह की बहुत सारी फैक्ट्रीज और ऐसे एक्सप्लोसिव ऑपरेट होते थे, ड्रग के कार्टल्स पंजाब में और खासतौर पे जो बॉर्डर एरियाज है वहाँ पे बहुत सारे चलते थे। जब इनको रोकने की कोशिश की गई तो ये सारे रिवोल्ट शुरू हुए और इनके पास ऑलरेडी बहुत पैसा था। जैसे कि आपने पाब्लो एस्कोबार की वेब सीरीज देखी होगी कि पाब्लो एस्कोबार जो भी ड्रग में डील करता है यार उसके बाद बहुत पैसा होता है, जो गन्स में डील करेगा उसके बाद पैसा होगा ही। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने रोकने की कोशिश करी। अगर आप पढ़ना शुरू करोगे इस चीज़ के बारे में, मतलब बहुत सारे लोग सिर्फ आर्ग्यूमेंट करते हैं, उनके पास कोई तथ्य नहीं होता है। खासतौर पे अगर आप लिटरली जानना चाहते हो देश की कंडीशन कैसी है, I think you should listen to J Sai Deepak, whom I voraciously read and uh, listen to because his arguments are fatal and uh, deafening. मतलब कि वो जो बोलता है, क्योंकि लॉयर हैं, वो आईपी लॉयर है। मैं जब लॉ कर रहा था तो मेरे पास एक ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है फिफ्थ एंड सिक्स सेमेस्टर में, तो उसमें बहुत सारे पाँच छः सब्जेक्ट्स होते हैं, criminology and penology, taxation, medicine laws and intellectual property laws, और भी इस तरह के वुमेन लॉज इस तरह के होते हैं। तो मैंने उसमें इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज लॉज दिया था। हालांकि अभी मेरा रिजल्ट आया है एलएलबी का और काफ़ी अच्छे नंबरों से मैं पास हुआ हूँ, which makes me very happy. But तो मैंने आईपीआर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स उनकी वजह से लिया था, जे साई दीपक की वजह से, because I am a huge fan of this guy and I wanted to meet him someday and I wanted to impress him by telling him, sir, I am a huge fan of yours, because uh, the way he speaks and the way he uh, knows about these things and talks about these things is a, is an eye opener for everyone. So जब मैं ये सारी चीज़ें देखता हूँ, पढ़ता हूँ, तो uh, अब ये कहना कि uh, कोई आदमी बायस्ड है इन सब चीज़ों को लेके तो सही गलत नहीं होगा। पर मुझे लगता है कि 2024 के इलेक्शन में जितने स्ट्रॉन्ग मिनिस्टर्स modi जी के कैबिनेट में है उतने स्ट्रॉन्ग मिनिस्टर्स और कहीं नहीं है। मैंने करप्शन ग्राउंड लेवल पे देखा है, क्योंकि मैंने ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस में काम किया जो गवर्नमेंट के तंत्र के साथ डील करती थी, और मैंने देखा है किस लेवल पे करप्शन होता था और किस लेवल पे करप्शन रोका जा रहा है। अब ये बात मुझे पता नहीं बतानी चाहिए नहीं बतानी चाहिए, तो मुझे रिसेंटली एक आदमी मिला जो एक एजेंसी का आदमी था। अगेन ये कहानी को मैं कोई वेरिफिकेशन नहीं दे सकता क्योंकि अगेन ये वो कहानी जो किसी से मैं मिलता हूँ मुझे बताता है और मैं उसको एंजॉय करता हूँ। तो उसने मुझे बताया था कि जो ट्वीट्स आप करते हो अधिकारियों को यूपी में ख़ास तौर पे, तो वो सारे ट्वीट्स का उनको रिस्पॉन्स देना होता है और उसका एक एक्सेल शीट बनता है। और जितने भी आईएएस ऑफिसर्स हैं, डीएम हैं किसी भी एरिया के, तो उन, उस, उनको उसका एक्सेल शीट बनाना पड़ता है और उस, उस प्रॉब्लम को रेक्टिफाई करना पड़ता है। अगर किसी ने नीचे कोई प्रॉब्लम लिखी है और वो जो शीट है वो सबमिट होती है योगी आदित्यनाथ को, तो ऐसा नहीं है कि योगी आदित्यनाथ को चेक नहीं करते हैं, योगी आदित्यनाथ उसको चेक करते हैं। तो एक दिन क्या हुआ कि एक कहीं के डीएम थे, उनका जो रेड पॉइंटर्स थे उस शीट में बढ़ते जा रहे थे क्योंकि वो कुछ करते ही नहीं थे। तो जर्नलिस्ट ने उनको कई बार बोला था कि सर आप इसमें कुछ करिए, उन्होंने नहीं किया। तो एक दिन वो जर्नलिस्ट जो थे वो जो यो, योगी की सरकार में काम भी कर रहे थे इन्हीं सब चीज़ों के ऊपर, डिजिटल मार्केटिंग पे, तो उन्होंने एक बार योगी जी का फ़ोन आया और रात को नौ बजे उनको बुलाया अपने रेजिडेंस पे और सारी रिपोर्ट्स वो चेक करने लगे और पता चला कि एक डीएम जो है उनकी बहुत सारे रेड पॉइंटर्स हैं, ब्लू पॉइंटर्स नहीं है। तो ब्लू पॉइंटर्स मतलब प्रॉब्लम रेक्टिफाई हो गया है, रेड पॉइंटर्स मतलब प्रॉब्लम रेक्टिफाई नहीं हुआ है। तो उन्होंने बताया कि योगी जी ने रात को दो बजे फ़ोन करके एक एक डीएम से सारी रिपोर्ट्स ली और उस डीएम को जिसने काम नहीं किया था इतनी गालियां दी, इतनी गालियां दी, इतना फटकारा उसको कि आप सोच नहीं सकते हैं। And this actually this this is coming from a guy who was not a Modi supporter और बीजेपी सपोर्टर, बट he said कि योगी जी जो है वो एक्चुअली काम इस तरह करते हैं कि रात को दो दो बजे तीन तीन बजे काम होता रहता है। मैंने देखा है कि किस तरह से अधिकारी लोग खासतौर पे जो आईएएस ऑफिसर्स हैं या पीसीएस ऑफिसर्स हैं या जो पीसीएस अलग अलग मतलब पोस्टों से आए हैं, वो किस तरह से काम करते हैं, किस तरह से काम को अवॉइड करते हैं, किस तरह से राजशाही वाली ज़िंदगी होती है। अगर आप आईएएस ऑफिसर से मिलेंगे या खासतौर पे डीएम से मिलेंगे किसी एरिया के, तो आप देखेंगे कि वो literally he is the king. जिस लेवल का जितना बड़ा घर उसको मिलता है, मतलब आप सोच नहीं सकते हो। मैं तो अभी एक ऐसे डी आईएएस ऑफिसर से मिला जो अभी ट्रेनिंग के पीरियड में था और उसका एटीट्यूड ऑलरेडी मिड में था, मतलब चेंज हो रहा था। तो he was inconfident yet people were actually bowing in front of him, मतलब big people were bowing in front of him. और उसका एटीट्यूड चेंज होना स्वाभाविक है, धीमे धीमे उसका एटीट्यूड चेंज हो जाएगा और उसे पता चलेगा कि एक जिले का वो किस तरह का राजा है, हर कोई उसके आगे झुकेगा, पुलिस हो या कोई भी हो, और उसको इतने सारे लोग मिलते हैं। तो वो सारी चीज़ें होती थी पहले, पर अब उनको काम करना पड़ता है। तो ऐसे कई डीएम्स के मैंने जब इंटरव्यू लिए तो पता चला, उन्होंने ये बताया कि अब काम इतना ज़्यादा है कि हमें संडे को भी छुट्टी नहीं मिलती, ऑफिस आने से वापस आने के बाद पाँच बजे हमें जनता दरबार लगाना पड़ता है, जिसमें हमें लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व करनी पड़ती है, जो मतलब पहले उनकी life बड़ी चिल हुआ करती थी, अभी उनको बहुत मेहनत करनी पड़ती है। This is what is happening also in Modi's cabinet. Modi के कैबिनेट में जितने भी सेक्रेटरीज हैं या कैबिनेट सेक्रेटरीज हैं या फिर जो और आईएएस ऑफिसर्स अलग अलग पोजीशन पे हैं, उनको सही टाइम पे आना पड़ता है, क्योंकि अगर आपका बॉस सही टाइम पे आ रहा है तो आपको भी सही टाइम पे आना पड़ेगा। तो मेरा जो भरोसा है आ, modi जी के ऊपर वो इसलिए है because even though I think Modi ji doesn't know everything.
I, I जज people by the kind of company he keeps. So जो आसपास लोग हैं, जैसे एस जयशंकर हैं या फिर amit shah हैं, जो पार्लियामेंट में जब बोलते हैं तो स-, मतलब फैक्ट्स के ऊपर बोलते हैं, जिस तरह से बात करते हैं, जिस एग्रेसिवली बात करते हैं, तो that, that is something that I like talking about, कि बेसलेसली बात नहीं होती है। जो लोग इमोशंस पे खेलने की कोशिश करते हैं, I think वो गलत होते हैं। जो मुझे लगता है लोगों को लॉजिक से बात करनी चाहिए, इसलिए मुझे जे साई दीपक, आनंद रंगनाथन, इस तरह के लोग पसंद है जो फैक्ट्स पे बातें करते हैं। ऐसे बहुत लोग हैं राइट विंग में, आ, लेफ्ट विंग में, जो, आ, इमोशंस पे खेलने की कोशिश करते हैं और हिंदू मुस्लिम करने की कोशिश करते हैं। बस सच्चाई तो ये है, अगर आप इन सब चीज़ों से निकल जाओ, या हिंदू मुस्लिम वाली चीज़ों से निकल जाओ और टोटली टोटली आप अपने रिलीजन पे फोकस करो और अपने काम पे फोकस करो, because बहुत सारे लोगों के पास काम नहीं है जिसकी वजह से ये सारी इश्यूज होते हैं। और काम क्यों नहीं है? इसलिए because skills नहीं है। आ, हमारी जो पॉपुलेशन है दुनिया में सबसे ज़्यादा लगभग हो चुकी है, ब-, बराबर ही हो चुकी है चाइना के, आ, जो कि एक अच्छी चीज़ भी है और ख़राब चीज़ भी है। अच्छी चीज़ इसलिए है क्योंकि हमारा वर्कफोर्स बहुत ज़्यादा है, हम यहाँ पे बहुत सारी इंडस्ट्री सेट कर सकते हैं। I think जिसके ऊपर ध्यान है अभी हमारी करंट गवर्नमेंट का, कि जो इतने लेवल पे इन्वेस्टमेंट बाहर से लेके आ रही है। यूपी का आपको नहीं पता होगा, शायद पता है, I don't know, पर यूपी के मिनिस्टर्स अलग-अलग कंट्रीज़ में गए और वहाँ से इन्वेस्टमेंट लेके आए। जो योगी जी का सपना है कि यूपी को वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाना है, वो धीमे-धीमे इसी तरह पूरा हो रहा है क्योंकि बाहर से कंपनी उसका इन्वेस्टमेंट आ रहा है। जब बाहर से कंपनी यहाँ पे आएंगी और मैन्युफैक्चरिंग करना शुरू करेंगे तो हम बाहर का सामान नहीं खरीदेंगे, हम यहीं का सामान खरीदेंगे और उस सामान को बनाने में जो वर्कफोर्स इन्वॉल्व होगा वो हमारा Indian ही होगा। इसीलिए हमारी इकोनॉमी ग्रो कर रही है। और अगर आप, अ, लिटरली समझना चाहते हो कि हमारी इकोनॉमी कैसे ग्रो कर रही है, तो आप सिर्फ स्टॉक मार्केट का चार्ट उठा के देखो, हाईएस्ट हाई पे जा रहे हैं सारे स्टॉक्स। आ, मैंने तो अभी काफ़ी प्रॉफिट कमाया, मतलब मेरे अभी मैंने एक स्टॉक तोड़े, काफ़ी पाँच छः स्टॉक तोड़े जिसमें मैंने कुछ एक लाख रुपए तोड़े और मुझे लिटरली दो लाख रुपए मिले। मतलब मैंने एक लाख का इन्वेस्टमेंट किया था, मुझे लिटरली दो लाख रुपए निकाल के आए। सो कहने का मतलब यह है कि, uh, I think this government is doing very good job and I am completely satisfied with that. Uh, so I, I would personally vote for Modi ji, I would root for Modi ji. अभी तो एक साल बचा हुआ है, I don't know what things he is going to do. Uh, there are lots of problems with the current government as well, which I completely agree. But on the, but if you compare it with the other governments, I think they are doing a pretty decent job. And I would elaborately talk about it in some other video, but this video was just a general idea about what is happening inside my mind about the 2024 election. क्योंकि sometimes what happens is कि जो मैं बोलना चाहता हूँ उतना डिटेल में मैं बोल नहीं पाता, क्योंकि अगेन वही प्रॉब्लम है कि, अ, जिसकी वजह से मैंने channel बनाया है कि मैं अपनी टॉकिंग स्किल्स अच्छी कर सकूँ। चलिए मिलते हैं अगले VLOG में, तब तक के लिए।